आप लोग देखते हैं 24 आर 7 टीचर्ज ऑनलाइन यूट्यूब चैनल दोस्तों आज की क्लास हमारी क्लास 1 है और आज की क्लास क्लास 1 से हम अपना एक नया कॉर्फ शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है Business and Technical English Writing दोस्तों इस कोर्फ के अंदर हम लोग ये देखेंगे बलके ये सीखेंगे कि कैसे हम लोग जो है अपने English को इंप्रूब कर सकते हैं कैसे हम बिजनिस की जो language है और English Writing है उसको कैसे सीख सकते हैं हम जो English के अंदर technical terminologies हैं with respect to the business वो कैसे हम लिखेंगे और कैसे हम अपनी communication के दोरान उनका इस्तमाल करेंगे दोस्तो इसी कोर्स के तरू हम business की language को सीखने की कोशिश करेंगे कैसे हम reports लिखते हैं business की कैसे हम business के letters लिखते हैं हमारा ये जो कोर्स है specifically हम in English और technical English writing के हवाले से हैं इसके अंदर हम ये सारी चीज़ें खीकने की कोशिश करेंगे दोस्तो आज की class पहली class है और आज की class का हमारा जो topic है वो basically है introduction of communication क्योंके हमारी जो इप्तदा है वो communication फि होगी और फिर हम आगे इसको लेकर चलेंगे और देखेंगे कि हम अपनी communication के अंदर जो है वो कैसे English का इस्तमाल करते हैं और कैसे हम अपनी communication को बेहतर बना सकते हैं with respect to the business तो चलिए दोफ्तों आज की class शुरू करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि ये communication होती क्या है दोफ्तों आपको screen के उपर communication की definition नवद आ रहे ही है communication mean exchange of information और process of sharing के communication फे मुराद ये है exchange of information के हम किसी भी information का तबादला कर रहे हैं या process of sharing that can be a knowledge वो knowledge भी हो सकता है और भी different form हो सकते हैं sharing की हम कुछ भी share कर सकते हैं तो ये हमारा communication के अंदर आता है communication के अंदर यहां पे आपको एक picture नजर आ रही है जो एक male और female की है वो आपस में बातचीत कर रहे हैं this is also called a type of communication तो ये भी communication की एक किसम है वो ये भी हो सकता है के knowledge को share कर रहे हैं वो ये भी हो सकता है के information को आपस में share कर रहे हैं या information को आपस में exchange कर रहे हैं तो communication से मुराद यही है exchange of information और process of sharing दोस्तों अब यह जो communication है यह different mod के थू की जाती है वो आपका memo हो सकता है हम memo के जरीए लोगों के साथ communicate करते हैं within the business कोई business letter हो सकता है अगर हम business से बाहिर किसी के साथ communicate करते हैं तो business letter के थू करते हैं वो कुछ instruction हो सकती है हम within the company जो है लोगों को जो हदायात देते हैं वो हो सकती है project proposal हो सकते हैं progress reports हो सकती है तो दोस्तों इस पूरे course के अंदर हम यह सीखेंगे कि कैसे हम memos को लिखते हैं कैसे हम business letter को लिखते हैं कैसे हम instructions वाले memo को लिखते हैं कैसे हम project proposal को लिखते हैं कैसे हम progress report को लिखते हैं और भी different चीज़ें जो है हम इस course के अंदर सीखेंगे कि कैसे हम जो है अपनी इस communication को जो है वो बहतर बना सकती हैं और कैसे हम अपनी report writing जो है या simple writing या English writing मैं कहूं कि वो कैसे बहतर कर सकते हैं दोफ्तों यहां पे आपको अगली flight के उपर communication की types नवर आ रही है दोफ्तों there are two types of communication the first one is the oral communication and the second one is the written communication अब oral communication क्या होती है और written communication क्या होती है oral communication is really just talking to others के हम दूफरों के साथ जो बहुत करते हैं इसको हम oral communication करते हैं for example हम telephone के उपर अपने एक दोस्त से बात करते हैं तो इसको हम oral communication कहेंगे दोस्तों अभी मैं आपको एक lecture deliver कर रहा हूँ तो ये भी एक oral communication है मैं बोल कर lecture deliver कर रहा हूँ इसके बाद written communication written communication means communicating to others through the written words अभी जो मैं बोल रहा हूँ this is called oral communication जो आपके screen के उपर लिखा वह नजर आ रहा है in shape of words ये हमारी written communication है दोस्तों इसकी example और भी हो सकती है आप किसी को email write करते हैं ये भी written communication है हमारा जो main focus है in this subject वो oral communication के उपर भी रहेगा और इसके साथ हमारा written communication के उपर भी रहेगा जिसके तरू हम सीखेंगे के कैसे हम memo लिखते हैं कैसे हम report writing करते हैं कैसे हम project proposal लिखते हैं कैसे हम different instruction लिखते हैं employees के लिए तो ये दोफ्तों हमारे पाद दो अत्षाम है communication की एक oral communication है एक written communication है दोफ्तों ugly flight के उपर हम इन दोनों का जो है written communication का और oral communication का difference देख लेते हैं एक picture के वरिये भी ये difference आपको दिखाया जा रहा है कि एक file पे एक फाहब है जो mic phone के वरिये जो है बात कर रहे हैं और आपको दोफ्तों फाइट पर दिखाया जा रहा है news letter है ये आपकी है oral communication जिसमें एक cartoon जो है वो mic के थूँ बात कर रहे है और दोफ्तों पर जो news letter है ये आपकी written communication की एक example है इन दोनों में फर्क क्या है अगर हम oral communication यूज करते हैं तो हमारा जो message है हम जो लोगों को पैगाम देना जाते हैं that can be conveyed with speed या quickly वो deliver हो जाता है on the other hand if we are talking about the written communication in this type of communication the message is conveyed to the audience slowly बात slow जो है हमने एक letter लिखा अब हमने यहां मलतान से वो letter जह कराची बेजना है तो यहां से देखें कितना time लगेगा आपको letter पहुंचाने में या letter पहुंचने में लेकिन अगर हम oral communication की बात करें तो हम mobile निकालते हैं और उस बंदे का number डाइल करते हैं और उसको पैगम पहुंचा देते हैं यह कितना quickly हो गया The second difference between the written communication and oral communication is no record of communication जो हमारी oral communication है इसके अंदर हमारे पाफ कोई proper record नहीं होता On the other hand, अगर हम बात करते हैं written communication की तो यहां पे भी no record लिका हुआ है लेकिन यहां पे आना था record of communication कि हमारे पास जो है वो उसका record महफूफ होता है अगली जो आपको point नज़र आ रहा है वो है communicate with the word of mouth कि हम जो अलफाज मुझे बोलते हैं यह भी हमारे पास oral communication के अंदर आता है और अगर हम written communication की बात करें तो वो हमारे पास with the help of a text with the help of the words with the help of the paragraph तो यह सारे जो चीज़े हैं वो मिलकर written communication बनाती है तो दो उसको यह basically difference है written communication और oral communication का दोस्तो अगली slide पर हम यह देख लेते हैं कि हमारा यह जो technical English writing का course है इसको हम क्यों पाड़ रहे हैं दोस्तो यहां पे कुछ points मैं आप लोगों के साथ share करूंगा that will increase the importance of this subject के हम इस course को क्यों learn कर रहे हैं why we learn the technical English writing course दोस्तो इसमें जो पहला point है वो है improve communication skill हमारा एक objective जो है to study this technical English writing course is to improve the communication skill के हमारी जो communication skill है उसको हम improve कर सकें the second point is the business English leads success के अगर हम ये technical English writing सीख जाते हैं तो हमां अगर करोबार करते हैं तो उसमें हमें काम्याबी हासिल होगी हम जो दूफरों को letters लिखेंगे वो हमने जो सीखा है उसके थ्रू लिखेंगे और इससे हमारी जो ना सिरस communication skill अच्छी होगी बलके हमारे करोबार को भी तरक्की मिलेगी वो ये कहेंगे के वो बड़ा काबिल बंदा है जो इस करोबार को lead कर रहा है दोस्तो इसका अगला जो benefit है वो है working abroad के अगर आपकी communication skill और English speaking skill बहुत अच्छी आ जाती है तो you have an opportunity to work abroad आप जो है खेर मुल्क में जाके काम कर सकते हैं इसके साथ ही अगला point है learn business language हम business language सीखेंगे कि कैसी है business letters लिखे जाती है आखरी इसका objective है वो है make business more profitable जब आप properly एक formalized तरीके से सारी चीज़ों को करेंगे तो आपका जो business है वो more profitable होगा तो दोस्तों ये कुछ objective है इस English and technical English writing course को पढ़ने के दोस्तों आज की class हम यहीं पर wind up करेंगे दोस्तों मैं आपको बताता चलूँ कि इस course की एक और beauty भी है वो यह है कि ये ना सिरफ concise और short lecture है बलके इसके साथ आपकी कुछ तयारी भी होती रहेगी इस तयारी के लिए आपको हर मेरे lecture के इस्तताम पे मैं आप लोगों के साथ एक activity शेयर किया करूँगा और फिर अगली class पे आके उनका जो answer होंगे वो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगा दोफ्तों अगली slide के उपर आप लोगों को आज की class की activity नज़र आ रहे ही है इसमें चार question आपको नज़र आ रहे हैं और ये चार जो question है वो मैंने आज की ही इसी class से जो है वो ड्रा किया है तो know about that कि आपको आज की class की कितनी समझ आई है आप ये question अपनी notebook के ओपर write down कर ले और अगली class में आने से पहले जो है आपने मुझे इनके answer देने है question क्या है पहला question है which of the following is more effective technical communication second question है talking on mobile with your friend is an example of third question है communication can be defined as और last question है writing an email is response of verification of the registration is known as ये चार question के जह है अगली class में आने से पहले आपने मुझे जवाब देने है दोस्तों आज की class हम यहीं पर wind up करेंगे और एक बार quickly जह है वो summarize करते हैं कि आज की class के अंदर हम लोगों ने जह है वो क्या पढ़ा है दोस्तों आज की class के अंदर हमने सीखा है what is meant by communication, communication से क्या मुराद है, we have seen the different types of communication, हमने दो अक्साम देखी, written communication की और oral communication की, we have also studies about the difference of written communication and oral communication, हमने इस को देखा, आखिर के अंदर हमने ये देखा के हम इस technical English writing course को क्यों पढ़ रहे हैं, दोस्तों आज की class यहीं पर खतम करते है अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप उसे like कीजिए, अपने दोस्तों के साथ share करें जिनका ये subject है, technical English writing का comment वरूर किया करें ताके मुझे motivation हो, और इसी तरह मैं आप लोगों के लिए lectures record करता रहूं, मेरा channel 24R7 Teachers Online subscribe कीजिए, ताके मेरी हर आने वाली वीडि झाली झाली प्सफ़ाद्टी के सीजिए, कर का छोगों के मैंने वीडिताए सवतर्ली Subscribe toगė झाली में ये त traff देई ख Thousand走了 झाली मैं कीजित के सव...